साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPPSC 2020 और 2021 की दृष्टि से एक अति महत्वपूर्ण टॉपिक है यूनिट 9 का, जो है रोबोटिक्स। हर एक प्रश्न के बारे में हम आपको डिटेल में जानकारी देंगे। जैसा कि आपको पता है यूनिट 9 इस बार पहली बार जोड़ी गई है MPPSC में। तो यूनिट 9 के अंतर्गत जो भी सब्जेक्ट आते हैं, जैसे कि आप ई कॉमर्स की बात करते हैं, e governance, robotics, artificial intelligence, इन सब के ऊपर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के एक बार विजिट जरूर कीजिए, सारी की सारी वीडियो आपको वहां पर देखने को मिल जाएंगी। इससे पहले रोबोटिक्स की 4 वीडियो हम बना चुके हैं और ये है वीडियो नंबर 5 रोबोटिक्स की। तो चलिए बिना समय गवाए हुए चलते हैं सीधे प्रश्न नंबर 41 की ओर में। देखिए प्रश्न नंबर 41, चतुरोबोट को किस कंपनी ने मिलकर के बनाया है? किन दो कंपनियों ने मिलकर के चतुरोबोट को बनाया है? ऑप्शन ए है DRDO और aeronautics of India, option B है DRDO और इसरो, ऑप्शन सी है DRDO और बेंगलुरु की रोबोटिक्स कंपनी, या फिर ऑप्शन नंबर डी है सिर्फ DRDO। तो किन दो लोगों ने मिलकर के चतुरोबोट को बनाया है? आइए देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि DRDO और बेंगलुरु की एक रोबोटिक्स कंपनी है, इन दोनों लोगों ने मिलकर के चतुरोबोट को बनाया है। देखिए तो DRDO और बेंगलुरु की एक रोबोटिक्स कंपनी ने मिलकर के चतुरोबोट बनाया है। इसमें दृश्य संवेदक अर्थात विजुअल सेंसर लगे हुए हैं इस चतुरोबोट में, इसलिए ये और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि DRDO ने बनाया है, DRDO और बेंगलुरु की एक कंपनी ने मिलकर के बनाया है। तो आपसे सीधे पूछा जा सकता है कि चतुरोबोट को किन दो लोगों ने मिलकर के बनाया। फैक्ट वाला प्रश्न बनेगा, आप सीधे आंसर लगाइए DRDO और बेंगलुरु की रोबोटिक्स कंपनी ने। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 42 की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर 42 है, पूरी तरह से पहले भारतीय औद्योगिक रोबोट का नाम बताइए जो पूरी तरह से पहली बार भारतीय कंपनी ने बनाया है। ऑप्शन ए है मित्र, ऑप्शन बी है व्योममित्र, ऑप्शन सी है भीम, या फिर ऑप्शन नंबर डी है ब्रावो। तो पूरी तरह से पहला भारतीय औद्योगिक रोबोट क्या है? आइए देखते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि ब्रावो नाम का जो रोबोट है वो पूरी तरह से पहला भारतीय औद्योगिक रोबोट है। आइए इसके बारे में कुछ जानकारी देते हैं आपको। तो देखिए Tata auto company system limited यानी कि TAL ने अप्रैल 2017 में इसको डिजाइन एवं निर्माण किया था। किसको? ब्रावो को। ठीक है, इसे सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योग यानी MSME के लिए स्वदेशी स्तर पर विकसित किया गया है। किसके लिए स्पेशली बनाया गया है? तो MSME उद्योगों के लिए बनाया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो कर्मचारियों की कमी को पूरा करना इसका मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 43। प्रश्न नंबर 43 है, भारत का पहला 3D printed humanoid robot कौन सा है? ऑप्शन ए है मानव, ऑप्शन बी है दक्ष, ऑप्शन सी है UAV नेत्र, या फिर ऑप्शन नंबर डी है GIC। तो कौन सा 3D printed humanoid robot है भारत का पहला 3D printed humanoid robot? आइए देखते हैं। और इसने अभी एक ही बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किया, इस वजह से यह चर्चा में बना हुआ है। सही आंसर ए, यानी कि मानव नाम का जो रोबोट है वो भारत का पहला 3D printed humanoid robot है। देखिए तो अब ये चर्चा में क्यों आ गया था? तो NIT Kurukshetra के जुबली हॉल में पहले 3D printed robot मानव ने एक भारतीय गाने पर डांस करके दिखाया था। यह सेंसर के जरिए गाने की धुन को समझ सकता है और वह सभी स्टेप कर सकता है जो मानवों के द्वारा किया जाता है। इस वजह से यह चर्चा में आ गया था पहला 3D printed robot मानव, क्योंकि इसने एक भारतीय बॉलीवुड के गाने पर डांस करके दिखाया था। कहाँ पर? तो NIT Kurukshetra के अंदर यह डांस किया था। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर 44 की ओर चलते हैं। सारी की सारी चीज़ें आपको रिटर्न फॉर्म में इसीलिए दी जा रही हैं जिससे कि अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से इस PDF को डाउनलोड करें तो बड़ी आसानी से आप रिवीजन भी कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाने के लिए आपको बस टेलीग्राम ऐप पर जाना, वहाँ पर सर्च करना है success junction, आपको हमारा लोगो देखने को मिल जाएगा। आप success junction चैनल को वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए और सारी की सारी PDF वहाँ पर पढ़ करके आप अपना रिवीजन भी कर सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर 44 की बात करते हैं। तो भारत में निजी क्षेत्र की कंपनी इन्वेंटो रोबोटिक्स के द्वारा बनाया गया रोबोट कौन सा है? इन्वेंटो रोबोटिक्स जो है वो भारत की एक निजी क्षेत्र की कंपनी है। तो इसने भी अभी एक रोबोट बनाया है। जैसा कि आपको पता है हर कंपनी प्रयास कर रही है कि रोबोटों को तैयार किया जाए, तो इन्हीं में कदम बढ़ाते हुए इन्वेंटो रोबोटिक्स ने एक नए जो है रोबोट का निर्माण किया है। आइए देखते हैं। ऑप्शन ए है टेक्नोसियन, ऑप्शन बी है ब्रावो, ऑप्शन सी है मित्र और ऑप्शन नंबर डी है असीमो। सीधे फैक्ट वाला प्रश्न यहाँ से बनेगा। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है सी, यानी कि मित्र नाम का एक रोबोट जो है वो अभी निजी क्षेत्र की कंपनी इन्वेंटो रोबोटिक्स ने बनाया था। अब इन्वेंटो रोबोटिक्स के बारे में बता देते हैं। तो इन्वेंटो रोबोटिक्स की स्थापना सन 2016 में की गई थी। इस कंपनी के द्वारा 5 फुट ऊंचा एक ह्यूमैनॉइड रोबोट मित्र का निर्माण किया गया है। तो कितनी ऊंचाई है? तो 5 फुट ऊंचा जो है ह्यूमैनॉइड रोबोट है जिसका नाम है रोबोट मित्र। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और व्योम मित्र तो आपको पता ही है, गगनयान में व्योम मित्र जाएगा। हमने आपको पूरी जानकारी दी है व्योम मित्र के बारे में। जो 2023 में भारत का गगनयान जा रहा है तो उसमें जो है व्योम मित्र जो है हाफ ह्यूमैनॉइड रोबोट है वो उस गगनयान में जाएगा। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 45 की बात करते हैं। तो देखिए, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड BEL ने किस प्रकार के रोबोट्स का विकास किया है? ऑप्शन ए है pick and place, option B है UAV, option C है नीको या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर ए यानी कि पिक एंड प्लेस तरह के जो है रोबोट्स का निर्माण कर रही है भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड यानी कि BEL। अब क्या होता है पिक एंड प्लेस रोबोट, आइए देखते हैं। तो देखिए, सार्वजनिक लोक उपक्रम की कंपनी भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड प्रथम भारतीय उद्योग है जिसने उत्पादन स्तर पर स्वदेशी रोबोट का विकास किया है। इसने पिक एंड प्लेस प्रकार के रोबोट का विकास किया है। देखिए, पिक एंड प्लेस प्रकार के रोबोट का जो यूज है वो कंपनियों में किया जाता है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में किया जाता है। ये एक प्रकार की मशीन होती है, ठीक है, एक स्थान से सामान को उठा करके दूसरे स्थान पर रखने का कार्य पिक एंड प्लेस नामक रोबोट्स के द्वारा किया जाता है। तो BEL नामक कंपनी ने जो है अभी ऐसे रोबोटों को विकसित करने का प्रयास किया है और लगातार ऐसे रोबोटों को बना रही है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 46 की ओर चलते हैं।
प्रश्न नंबर 46 है, अभी हाल ही में बालक की हृदय विकृति को ठीक करने के लिए रोबोट का प्रयोग किस राज्य के द्वारा किया गया है? यानी कि एक बालक के हृदय में कुछ विकृति हो गई थी और उसको ठीक करने के लिए रोबोट का यूज पहली बार किया गया है, तो किस राज्य ने किया है? ऑप्शन ए है राजस्थान, ऑप्शन बी है केरला, ऑप्शन सी है तमिलनाडु, ऑप्शन डी है मुंबई। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है यानी कि केरल राज्य सरकार के द्वारा यह प्रयास किया गया है। आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, केरल के हृदय रोग विशेषज्ञों की एक टीम ने बालक की हृदय विकृति को ठीक करने के लिए 3D printed तकनीकी का सफलतापूर्वक प्रयोग किया। जैसे कि आपको हमने बताया 3D printed robot के बारे में अभी हम पढ़ करके आ रहे हैं, तो उस रोबोट का यूज करते हुए बालक की जो है हृदय की विकृति को सही किया गया। केरल की जो है जो मतलब डॉक्टर्स के द्वारा यह कार्य किया गया है, ठीक है। और वस्तुतः 3D printer जो है वो एक औद्योगिक रोबोट होता है, जैसे कि हमने अभी आपको बताई है, लेकिन इसका यूज मेडिकल क्षेत्र में भी अब किया जाने लगा है और केरल ने पहली बार इसका यूज किया है। चलिए प्रश्न नंबर 47 की ओर चलते हैं। सारे के सारे प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, हर एक प्रश्नों को, हर एक आयाम को हमने कवर किया है। यहाँ पर जो नए रोबोट्स बने हैं उनको, उनके बारे में भी बताया है, नई नई कंपनियाँ जो हैं रोबोटिक्स की तैयार की गई हैं उनके बारे में बताया, कौन से राज्य ने कौन सा कार्य किया है, उन सब के बारे में हमने आपको रोबोटिक्स की पाँचवीं वीडियो ये चल रही है, 5 वीडियो अब तक पूरी जानकारी हम आपको दे चुके हैं। चलिए, रोबोटिक्स की वह शाखा जिसमें रोबोट के सभी भाग मुलायम एवं लचीले बनाए जाते हैं, कौन सी है ऐसी शाखा? ऑप्शन ए है सॉफ्ट रोबोटिक्स, ऑप्शन बी है रोबोटिक्स सॉफ्ट, ऑप्शन सी है स्पंजी रोबोटिक्स, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है बी, यानी कि रोबोटिक्स सॉफ्ट के नाम से नई शाखा चालू की गई है जिसमें कि जो रोबोट बनाए जाएंगे उसके सभी भाग जो हैं वो सभी भाग मुलायम एवं लचीले बनाए जाएंगे। देखिए तो इससे फ़ायदा क्या होगा, तो यह रोबोटिक्स की नई शाखा है जिसमें रोबोट के सभी भाग मुलायम एवं लचीले बनाए जाते हैं। सॉफ्ट रोबोटिक्स की यह विशेषता होती है कि यह अत्यंत सीमित स्थान में भी गमन कर सकता है, अपने आकार में परिवर्तन कर सकता है और अपने चलने के तरीके को बदल सकता है। जैसा कि आपको पता है, जैसे पिछले कुछ दिनों यहाँ पर देखा गया था कि बच्चे जो है सुरंग में फंस जाते हैं, है ना, और बच्चे कहीं गुफा में फंस जाते हैं, तो उनको निकालने के लिए अब सॉफ्ट रोबोटिक्स का यूज किया जाएगा। क्योंकि जैसा कि आपको पता है सॉफ्ट रोबोटिक्स की विशेषता क्या होती है, तो ये स्पंजी होते हैं, अपने आकार को ढाल सकते हैं, ठीक है, और इतने मुलायम और लचीले हो सकते हैं कि कहीं पर भी ये जा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है सॉफ्ट रोबोटिक्स का। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 48 की ओर। प्रश्न नंबर 48 है, निको रोबोट का निर्माण किस विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के द्वारा किया गया है? ऑप्शन ए है येल यूनिवर्सिटी, ऑप्शन बी है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। आइए इसका आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि येल यूनिवर्सिटी के द्वारा निको रोबोट का निर्माण किया गया है। अब निको रोबोट क्या है, आइए आपको बताते हैं। देखिए, इसका निर्माण येल यूनिवर्सिटी के विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के द्वारा किया गया है। यह पहला ऐसा रोबोट है जो अपने आप की पहचान आईने में कर सकता है, यानी अगर आप उसके सामने आईना रख देंगे तो वो अपनी पहचान कर सकता है। ऐसा रोबोट बनाया है येल यूनिवर्सिटी के विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के द्वारा। इसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। यानी कि अब क्या होगा, धीरे धीरे रोबोट अपनी पहचान खुद करने लगेगा, ठीक है ना, तो चीज़ें और आसान हो जाएंगी रोबोटिक्स के क्षेत्र में। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 49 की ओर चलते हैं।
तो देखिए प्रश्न नंबर 49, देश की पहली रोबोटिक कंट्रोल वेधशाला मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थापित की जा रही है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, 4-5 स्टार लगा लीजिए क्योंकि यह मध्य प्रदेश से संबंधित है और हम मध्य प्रदेश पीएससी की ही तैयारी कर रहे हैं यहाँ पर। ऑप्शन ए है भोपाल, ऑप्शन बी है उज्जैन, ऑप्शन सी इंदौर और ऑप्शन डी है रतलाम। आइए देखते हैं सही आंसर क्या है, कहाँ पर वेधशाला खोली गई है। सही आंसर है बी, यानी कि उज्जैन में जो है यह वेधशाला खोली गई है। आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। देखिए मध्य प्रदेश के उज्जैन में देश की प्रथम रोबोटिक कंट्रोल वेधशाला स्थापित की गई है। यहाँ पर रोबोटिक्स के विभिन्न भागों के बारे में विद्यार्थियों को जानकारी प्रदान की जाएगी। तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में खोली गई है यह वेधशाला, आपको बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। यह प्रश्न आपकी MPPSC 2020 और MPPSC अगस्त 2021 वाली में भी बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 50 की ओर। तो देखिए ड्रोन भीम का निर्माण किस आईआईटी के छात्रों के द्वारा किया गया है? एक यूएवी ड्रोन जिसका नाम है भीम का निर्माण किया गया है। ऑप्शन ए है आईआईटी कानपुर, ऑप्शन बी है आईआईटी बॉम्बे, ऑप्शन सी आईआईटी खड़गपुर या फिर ऑप्शन नंबर डी है आईआईटी बेंगलुरु। आइए इसका आंसर देखते हैं। तो सही आंसर है इसका सी, यानी कि आईआईटी खड़गपुर के छात्रों के द्वारा यहाँ पर एक ड्रोन भीम का निर्माण किया गया है। देखिए तो आईआईटी खड़गपुर के छात्रों द्वारा भीम नाम का एक स्वदेशी सुपर पावर ड्रोन बनाया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा सीधे फैक्ट वाला प्रश्न आपका बनेगा कि स्वदेशी सुपर पावर ड्रोन भीम जो है कहाँ के विद्यार्थियों ने बनाया है, तो आईआईटी खड़गपुर के विद्यार्थियों ने इसको बनाया है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण 10 प्रश्न थे। कुल मिलाकर के 50 प्रश्न आपके रोबोटिक्स के हो गए और सारे रोबोटिक्स के प्रश्नों की डिटेल में हमने आपको जानकारी दी है। तो सारी की सारी वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा। बाकी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। सारी की सारी वीडियो आपको मिलती रहेंगी। सुबह आपके लिए 7:30 पर यूनिट 8 की वीडियो अपलोड की जाती है, जिसमें हमने आज खेल समसामयिकी के बारे में बताया है और शाम को 4 बजे आपके लिए पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी यूनिट 7 की वीडियो आने वाली है, तो उसको भी देखना मत भूलिएगा। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।